Hello and welcome back to my another vlog. तो दोस्तों आज हम लोग आए हैं जियो का एयर फाइबर इंस्टॉल करने। तो आज सुबह के नौ बज रहे हैं और हम लोग आए हैं एक जगह एयर फाइबर इंस्टॉल करने। तो आज मैं एयर फाइबर के सारे प्लान के बारे में बताऊंगा कि आपको एयर फाइबर के साथ क्या क्या मिलता है और उसका प्लान कितने से स्टार्ट होता है और उसके बॉक्स के साथ क्या क्या आता है और उसका installation कैसा होता है। तो वीडियो में बने रहें, इस वीडियो में सारी चीज़ों की मैं जानकारी दूंगा कि एयर फाइबर में क्या चीज़ें लगती हैं और उसका क्या प्रोसेस है।
तो फाइनली हम लोग आ गए हैं साइट पे। ये राहुल भैया, इनके यहाँ हम लोग इंस्टॉल करेंगे एयर फाइबर। और ये है एयर फाइबर का सारा सामान, जो कि एयर फाइबर के साथ क्या मिलता है मैं आपको बता रहा हूँ। ये है सेटअप बॉक्स डीटीएच वगैरह देखने के लिए, जो कि वाईफाई से चलता है। और यहाँ पे एक मिलता है आउटडोर यूनिट, जो कि छत पे लगता है। अभी मैं इसको ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। और दूसरा यहाँ पे मिलता है इंडोर यूनिट। ये होम राउटर है जिससे आप इंटरनेट यूज़ करते हैं और ये इंडोर में लगता है। और यहाँ पे कंपनी की तरफ से मिलता है स्क्रू वगैरह, इसको ड्रिल करके हैंग करने के लिए, और टाई वगैरह मिलता है। अगर पोल वगैरह पे इसको हैंग करना है, माउंट करना है, तो इसके लिए यहाँ पे टाई वगैरह भी इसमें मिलता है। चलिए सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। सबसे पहले कस्टमर का हम केवाईसी कर लेते हैं, फोटो वगैरह क्लिक कर लेते हैं। केवाईसी करने के बाद इसको ओपन करेंगे, पेमेंट हो जाने के बाद उसके बाद सारी प्रक्रिया की जाएगी।
केवाईसी करने के लिए सबसे पहले मैंने लिया भैया का आधार कार्ड। भैया का आधार कार्ड नंबर डालने के बाद इसमें मैंने आप आधार कार्ड नंबर डाल के इनका फोटो क्लिक करना था। सबसे पहला चरण फोटो क्लिक करना होता है। तो मैंने इनका फोटो क्लिक करने के लिए व्हाइट बैकग्राउंड ढूंढा। व्हाइट बैकग्राउंड ना होने की वजह से हम लोग आ गए बाहर। बाहर आने के बाद फोटो क्लिक किया। फोटो क्लिक करने के बाद आधार कार्ड का जो भी डेटा होता है उसे फेस का वेरिफिकेशन कराना होता है। तो फेस वेरिफिकेशन करने के लिए एक लाइव फोटो खींचना रहता है, जिसमें कस्टमर को आंख ब्लिंक करना रहता है। तो आंख ब्लिंक करने के बाद ये सारा डिटेल्स वगैरह कस्टमर का, जैसे कि एड्रेस वगैरह किस जगह लग रहा है, सारा आधार कार्ड में जो जो आधार कार्ड में डिटेल्स होता है सारा कुछ यहाँ पे फिल करना होता है। उसके बाद आता है प्लान चूज करने का। तो प्लान की जानकारी यहाँ मैंने दे दी है। यहाँ से आप देख सकते हैं कितने रुपए का प्लान है। आपको जो प्लान लेना है आप इसमें से ले सकते हैं। एयर फाइबर का सबसे कम का प्लान बाईस सौ बाईस रुपए का है। तो भैया ने बाईस सौ बाईस रुपए का पेमेंट किया और बाईस सौ बाईस रुपए पेमेंट करने के बाद उसके बाद प्लान को कंफर्म करने के लिए, केवाईसी अपडेट करने के लिए जो आपके यहाँ जियो के इंजीनियर आते हैं उनको वेरिफिकेशन करना रहता है। तो फटाफट से मैंने अपना खुद का वेरिफिकेशन किया और केवाईसी कंप्लीट कर दिया। उसके बाद हम लोगों ने प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग करना स्टार्ट कर दिया। तो सबसे पहला जो बॉक्स है इसमें है हमारा आउटडोर यूनिट, जो कि ओपन करने पर मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें सबसे पहले आपको मिलता है छोटा सा यूजर मैनुअल और एक कैप मिलता है। और उसके बाद ये है हमारा आउटडोर यूनिट, जो कि हमारे छत पे लगता है। और ये जो डिवाइस है वो वेदर प्रूफ होता है, इसको रेन डस्ट वगैरह से कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। और इसके साथ में हमको मिल जाता है एक छोटा सा बॉक्स, जिसमें आउटडोर यूनिट को वॉल में फिक्स करने के लिए, ड्रिल के थ्रू फिक्स करने के लिए एक ब्रैकेट मिल जाता है, जो कि स्टील का होता है, जो कि काफ़ी ड्यूरेबल है। और उसके साथ बॉक्स में देखते हैं क्या मिलता है। बॉक्स में उसके साथ आपको मिल जाता है ब्रैकेट को दीवार में फिक्स करने के लिए गुल्ली और पेंच मिल जाता है और साथ में चार स्क्रू भी मिल जाते हैं जो हमारे आउटडोर यूनिट को फिक्स करने के लिए काम आते हैं। सेकेंड बॉक्स में मिल जाता है हमें जियो का राउटर, जो कि हमारे इंडोर में लगता है, इसको घर के अंदर लगाना होता है। इसके साथ छोटा सा एक यूजर मैनुअल मिलता है और साथ में हमें ये राउटर मिल जाता है, जिसके पीछे हमें चार लैन पोर्ट देखने को मिलता है। और ये राउटर देखने में काफ़ी अच्छा भी लगता है, काफ़ी हद तक अच्छा भी है। और इसके साथ हमको डेढ़ मीटर का लैन केबल भी देखने को मिल जाता है और राउटर को हैंग करने के लिए स्टैंड भी मिल जाता है। और उसके साथ मिलता है हमको एक पीओई एडाप्टर, जो कि इनडोर और आउटडोर यूनिट दोनों एक साथ इस एडाप्टर के थ्रू काम कर जाते हैं और दोनों को पावर एक ही से मिल जाता है। तीसरे बॉक्स में हमें मिलता है जियो की तरफ से सेटअप बॉक्स। सेटअप बॉक्स ये एक स्मार्ट सेटअप बॉक्स है, जिसमें आप डीटीएच चैनल वगैरह आप देख सकते हैं। सारे पेड चैनल इस पे आपको देखने को मिल जाता है। इसको आप लैन केबल के थ्रू और वाईफाई के थ्रू दोनों कनेक्ट कर सकते हैं और इसके साथ आपको एचडीएमआई केबल भी देखने को मिलता है और साथ में एक एडाप्टर भी देखने को मिल जाता है। और ये मिलता है इसके साथ इसको ऑपरेट करने के लिए जियो सेटअप बॉक्स का एक रिमोट मिल जाता है, जिससे आप ऑपरेट कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं छत पे, जहाँ पे हम लोग को टावर प्लॉट करना था। टावर प्लॉट करने के लिए सही दिशा देखकर हम लोग टावर प्लॉट करना स्टार्ट कर देते हैं और दोनों इंडोर और आउटडोर को एक, एक पास रख के इसमें ई सिम डाउनलोड करने रखते हैं, क्योंकि ये जो आउटडोर यूनिट होता है वो ई सिम के थ्रू चलता है। तो पास में ही रख के दोनों को एक पावर से कनेक्ट करके ई सिम डाउनलोड करना हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। ई सिम डाउनलोड होने में थोड़ा समय लगता है और फाइनली थोड़ा समय के बाद हमारा ई सिम डाउनलोड हो जाता है। लेकिन जो हमारा आउटडोर यूनिट था उसमें सिग्नल नहीं मिलता है, तो, तो उसके बाद आउटडोर यूनिट को एक थोड़ा सा ऊपर उठाकर दाएं बाएं करने के बाद उसमें थोड़ा सा आरएफ टावर का सिग्नल आ जाता है और सिग्नल ग्रीन होने के बाद मैं उसे फाइनली ओके कर देता हूँ। ओके होने के बाद ई सिम हमारा डाउनलोड हो जाता है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं अपना आउटडोर यूनिट को प्लॉट करने के लिए। फाइनली ड्रिल करने के बाद आउटडोर यूनिट के साथ मिले हुए ब्रैकेट को दीवार में फिक्स करना रहता है, जो कि काम इसको संतोष भैया कर रहे थे, जो कि बाकायदे इस काम को अंजाम देते हैं। उसके बाद R J forty five connector की मदद से इसको आउटडोर यूनिट को कंप्लीट करना रहता है। लाइन केबल में R J forty five crimp करने के बाद आउटडोर यूनिट में इसको लगा दिया जाता है, जो कि कुछ इस तरीके से इसमें लगा दिया जाता है। लगाने के बाद ये फाइनली ऊपर का आउटडोर यूनिट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद घर के अंदर केबल लाकर पूरे अच्छे तरीके से वायरिंग की जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं वायरिंग का काम भी कंप्लीट हो चुका है। और लास्ट में नीचे आउटडोर को पावर देने के लिए एक R J forty five connector नीचे भी बनाना पड़ता है। उसके बाद फाइनली सेटअप कंप्लीट हो जाता है और सभी प्रोसेस करने के बाद फाइनली एक्टिवेशन कर दिया जाता है। एक्टिवेशन होने के बाद तुरंत बाद नेटवर्क ग्रीन हो जाता है, जो कि हमारा वाईफाई सिग्नल ऑन हो जाता है। उसके बाद कस्टमर के मोबाइल में हम लोग वाईफाई का नेम और वाईफाई का पासवर्ड चेंज कर देते हैं। चेंज करने के बाद हम लोग लास्ट ऑप्शन में टीवी को ऑन करते हैं। टीवी से अपने जियो सेटअप बॉक्स को कनेक्ट करके जियो का जो भी सॉफ्टवेयर है सबसे पहले हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। और फाइनली जियो का डिजिटल लाइव जो सेटअप बॉक्स है वो सेटअप हो जाने के बाद सारे चैनल वगैरह जो है वो चलना स्टार्ट हो जाते हैं और स्ट्रीमिंग भी काफी अच्छा होता है, जो कि थोड़ा सा भी बकरी नहीं करता है। फाइनली हम लोग चैनल चेक करने के बाद इंटरनेट की स्पीड चेक करने लगते हैं। इंटरनेट की स्पीड भी काफी अच्छी आ रही थी। उसके बाद हम लोग लास्ट में डाउनलोड करते हैं जियो ज्वाइन, जिससे आप वाईफाई से कॉलिंग भी कर सकते हैं। फाइनली भैया ने कॉलिंग करके अपना सारा कॉलिंग वगैरह चेक कर लिया और फाइनली हम लोग सेटअप कंप्लीट कर चुके थे।
फाइनली दोस्तों एयर फाइबर हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है, एयर फाइबर इंस्टॉल हो चुका है और राहुल भैया बहुत खुश हैं क्योंकि इनके यहाँ कॉलिंग भी चालू हो गया है, वाईफाई से कॉलिंग भी कर सकते हैं और इंटरनेट की स्पीड भी काफ़ी अच्छी है।
अगर आपको एयर फाइबर लगवाना हो आप ऑनलाइन भी कांटेक्ट कर सकते हैं, या आप हमारे एरिया में आते हैं तो आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, आपका एयर फाइबर इंस्टॉल हो जाएगा। एयर फाइबर जहाँ तक कि सभी जगहों पे जहाँ पे फोर जी नेटवर्क भी आता है वहाँ पे भी फाइव जी टावर जो है एयर फाइबर का लग रहा है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और राहुल भैया की तरह आप भी अपने घर पे एयर फाइबर लगवाएंगे और
जियो का आनंद लेंगे, जियो फाइबर का।
जियो फाइबर का आनंद लेंगे। काफ़ी बेस्ट सर्विस है। तो दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं। राहुल भैया भी हम लोग की वजह से रुके हुए थे, अब ये जा रहे हैं और मिलते हैं आपको नए ब्लॉग में।